नमस्कार, मैं हूं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 news. TV20 news पर फटाफट खबरें जारी हैं, बने रहिए हमारे साथ।
जिलाधिकारी कार्यालय पर न्याय की गुहार लगाने आए राम नयन यादव पुत्र राम अवध यादव, ग्राम पोस्ट कलंदरपुर आजमगढ़ ने पत्रकारों से बातचीत में बताया कि हम पंचायत चुनाव में ब्लॉक मोहम्मदपुर से जिला पंचायत क्षेत्र रानीपुर रजमो वार्ड संख्या 53 से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी थे और भारतीय जनता पार्टी से ज्योति पत्नी कृष्ण मुरारी विश्वकर्मा प्रत्याशी थी। चुनाव समाप्त होने के बाद मतगणना के दिन 2 मई 2021 को जब मतगणना कराया गया तो मतगणना हुए लगभग 2 घंटे बाद प्रशासन के लोगों द्वारा मुझे वहां से जबरदस्ती निकाल दिया गया और मतगणना चलती रही। हमारे सारे मतगणना अभिकर्ता मौजूद थे। दूसरे दिन 3 मई 2021 को जब ग्राम सभा रानीपुर अजूबों की गिनती चल रही थी तब हम 116 मतों से आगे चल रहे थे और बूथ नंबर 14 व 15 की गिनती चल रही थी। तभी प्रशासन के लोग हमारी सभी अभिकर्ता को वहां से जबरदस्ती निकाल दिए और जब हम आए तो खुद कोई कुछ भी बताने को तैयार नहीं हुआ। इसकी सूचना हमने निर्वाचन अधिकारी को दिया, लेकिन अभी तक मुझे कोई सूचना नहीं मिली। मुझे शक है कि मेरे अभिकर्ता को निकालकर मतगणना में गड़बड़ी हुई है। हम मांग करते हैं कि जिला पंचायत क्षेत्र रानीपुर रजमो की पुनः मतगणना कराकर हमें न्याय दिलाया जाए। क्या कुछ कहा रामनयन यादव सपा प्रत्याशी ने, सुनवाते हैं आपको।
मेरा नाम रामनयन यादव है।
क्या मामला है, आप आए हैं?
मामला यह है कि विकासखंड मोहम्मदपुर जिला पंचायत क्षेत्र रानीपुर रजमो वार्ड संख्या 53 से मैं समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी था और मतगणना 2 तारीख को जब शुरू हुई, मतगणना के दिन जब मैं मतगणना कराने गया उसके 2 घंटे के बाद प्रशासन के लोग ज़बरदस्ती मुझे वहां से निकाल दिए और मैं बाहर चला गया। लेकिन मेरे अभिकर्ता एजेंट लोग वहां मौजूद रहे और काउंटिंग चलती रही। ग्राम सभा रानीपुर रजमो की काउंटिंग चल रही थी, मैं 116 मतों से आगे चल रहा था। ग्राम सभा रानीपुर रजमो के बूथ संख्या 114, 115, 14 और 15 की काउंटिंग बाकी थी। तभी प्रशासन के लोग आए और काउंटिंग चल रही थी। प्रशासन के लोग आए, हमारे सभी एजेंट लोगों को ज़बरदस्ती वहाँ से बाहर निकाल दिए, जिसकी सूचना जब मुझे हुई तो मैं मौके पर आया और अधिकारियों से पूछने लगा कि ये क्या हो रहा है और चुनाव में क्या चल रहा है, जिसकी कोई जानकारी हमको नहीं दी गई। टाल मटोल करके बातों को टाल दिए और जब मैं लगातार अधिकारियों से संपर्क बनाना चाहा तो किसी बड़े अधिकारी से कोरोना के नाम पे संपर्क नहीं हो पाया। तो मैं समाजवादी पार्टी के बड़े नेताओं से अपनी बातों को बताया और निर्वाचन अधिकारी को अवगत हम लोग कल कराए, लेकिन अभी तक हमको कोई सूचना मिल नहीं पाई कि परिणाम में हो क्या रहा है। तो हम लोग माननीय जिलाधिकारी महोदय के यहाँ आए हैं कि हमको कम से कम माननीय जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से न्याय मिल सके। और मैं चुनाव जीत चुका हूँ, लेकिन लोग ज़बरदस्ती मुझे हराना चाह रहे हैं और इसीलिए हम माननीय जिलाधिकारी महोदय के यहाँ आके अपनी बात कहने जा रहे हैं। लेकिन मुलाकात कोरोना के नाम पे हो नहीं पा रही है, हम काफ़ी परेशान हैं। माननीय जिलाधिकारी महोदय से आपके माध्यम से निवेदन करता हूँ कि हमारी मदद करें।